So hi guys, welcome back to a new episode of AI news, जहां मैं पिछले वीक की काफी इंटरेस्टिंग AI न्यूज आपको बताता हूं। आज के एपिसोड में भी काफी सारी AI न्यूज है from Google, Meta, Amazon, Apple, OpenAI, Stable Diffusion and a lot more. So जानते हैं वो सारी AI न्यूज आज के इस एपिसोड में। बाकी यहाँ आज मैं थोड़े से एक डिफरेंट स्टाइल में रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो को। यूजुअली मैं कैमरा के सामने बैठा होता हूँ और ऊपर इमेजेस आ रही होती है, वीडियोज आ रही होती है, बट इस बार मैं बैठा हूँ सीधा कंप्यूटर के सामने एंड आपको दिख रही है मेरे स्क्रीन की रिकॉर्डिंग, जहाँ पे मैंने काफी सारी AI न्यूज जो खोल के रख रखी है, जिनको मैं एक एक करके आपको समझाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। तो ये एक नया तरीका है जो मैं ट्राई कर रहा हूँ। आप मेरे को बता सकते हो कि ये तरीका बेटर है या फिर पुराने वाला ही बेटर था। एंड ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे जो AI टूल्स होते हैं जो नए लॉन्च होते हैं उन्हें यार ट्राई करके भी देखना पड़ता है एंड देखना पड़ता है कि वो कैसे हैं। तो मैं अगर कंप्यूटर के सामने बैठा हूँ तो मैं आपको डायरेक्टली बता पाऊंगा एंड कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं होगा, मैं सब कुछ आपको पढ़ के समझा रहा हूँ। तो ऐसे में मैं नेचुरली बोल भी पाऊंगा और शायद आपको ज्यादा बेटर एक्सप्लेन भी कर पाऊँ। तो जो भी है आप ये वीडियो देखो और मेरे को बता सकते हो कि पुराने वाला वर्जन बेटर था या फिर ये वाला बेटर है। एंड अभी शुरू करते हैं न्यूज को। सो हमारी सबसे पहली न्यूज आ रही है मेटा की तरफ से एंड वो एक अपना नया AI मॉडल बनाने वाला है जो कि जीपीटी फोर को टक्कर देगा। जी हाँ, एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सीईओ मार्क जकरबर्ग ने प्लान किया है कि 2024 के शुरुआत में इस मॉडल की ट्रेनिंग शुरू की जाएगी एंड ये जीपीटी फोर को इसके लिए एज अ बेंचमार्क सेट किया गया कि उतना तो हमें अचीव करना ही करना है, बिकॉज आज के डेट में जीपीटी फोर ही सबसे पावरफुल एलएलएम है इन द मार्केट, जो कि ओपन AI का है। इसी रिपोर्ट में यह भी मेंशन था कि Meta Nvidia H one hundred AI training chips को बाय कर रहा है ताकि उसे पिछली बार की तरह माइक्रोसॉफ्ट के एज्योर क्लाउड प्लेटफॉर्म पर रिलाई ना करना पड़े। तो बेसिकली ये जो नया चैटबॉट है ये उसके काफी सारे प्रोडक्ट्स में काम आ सकता है, फिर चाहे वो इंस्टाग्राम हो गया या फिर कुछ और हो गया। कुछ टाइम पहले एक रिपोर्ट भी आई थी कि इंस्टाग्राम में एक चैटबॉट आने वाला है जो कि थर्टी डिफरेंट पर्सनैलिटीज में आपसे चैट कर पाएगा। जी हाँ, तो वो एक तरीके से आपको लाइफ एडवाइस भी दे सकता है, आपसे शायद थोड़ी फन बातें भी कर सकता है। तो वैसा कुछ था प्लान में एंड शायद उसी को आगे बढ़ाने के लिए जो नया AI मॉडल है इस पर वर्क किया जाएगा दो हज़ार चौबीस में। एंड भाई जब मेटा अपना नया AI मॉडल बना रहा है जीपीटी फोर के टक्कर का, तो गूगल क्यों पीछे रहे? एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग गूगल का जो नया AI मॉडल होने वाला है जेमिनी, उसका वो एक्सेस उसने देना शुरू कर दिया to different companies for testing. अब मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि गूगल जो अपने एक नए AI मॉडल पे वर्क कर रहा है जो कि जेमिनी होगा एंड वो ओपन AI को टक्कर देने वाला है उसके जीपीटी फोर को। एंड इवन ये भी कहना है कि शायद वो जीपीटी फोर के भी पार चला जाएगा। तो बेसिकली Gemini एक लार्ज कलेक्शन होगा बहुत सारे एलएलएम्स का जो कि काफी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे, जैसे कि टेक्स्ट को समराइज करना या फिर ओरिजिनल टेक्स्ट जनरेट करना डिपेंडिंग कि यूजर्स ने क्या पूछा है, फिर ईमेल के ड्राफ्ट्स बनाना, म्यूजिक के लिरिक्स बनाना, न्यूज स्टोरीज बनाना, मतलब ये भी हो सकता है। फिर सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के लिए वो कोड लिख पाएंगे एंड इवन ओरिजिनल इमेजेस भी जनरेट कर पाएंगे। तो एक तरीके से ये all in one suite kind of होने वाला है कि भाई हमारा बस गूगल जो है वो कह रहा है जेमिनी ले लो और इसमें आपके सारे काम हो जाएंगे। एंड ये वो बेसिकली कंपनीज एंड एंटरप्राइजेस को पिच करने वाला है। अभी ऐसी रिपोर्ट्स है कि उसने टेस्टिंग के लिए कुछ कुछ कंपनीज को देना शुरू कर दिया है, बट ये उसका सबसे बड़ा वर्जन नहीं है। जो उसका मेन वर्जन होगा ना, जो जीपीटी फोर के टक्कर का होगा, उस पर अभी भी वर्क चल रहा है। सो ये है लेटेस्ट न्यूज अबाउट गूगल का Gemini. मैं काफी एक्साइटेड हूँ इसके रिलीज के लिए, देखते हैं कब तक आता है। और बाकी आपको पता ही होगा लास्ट मंथ ही या फिर मैंने कुछ आपको पिछले AI न्यूज के एपिसोड में बताया भी था कि गूगल का सर्च जनरेटिव एक्सपीरियंस जो है वो आ चुका है इंडिया में और जापान में। तो अब हम लोग भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। मैं एक बार आपको यूज करके दिखा देता हूँ। तो जैसे सपोज मैं सर्च करता हूँ Google Gemini एंड मेरे पास जो है यहाँ पे गूगल का AI पावर्ड सर्च है, तो मैं यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करता हूँ। अभी ये बाय चांस पूछ रहा है जनरेट पे क्लिक करने पे, लेकिन बहुत बार क्या होता है ये ऑटोमेटिकली आपको जनरेट करके दे देगा। तो देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे Google Gemini सर्च किया तो यहाँ पे मेरे को नीचे सारे लिंक्स विलिंक्स लिंक्स वगैरह पे कोई जाने की जरूरत नहीं है, ये उसके बेस पे यहाँ पे सब कुछ जनरेट करके दे देगा कि भाई ये क्या है। Google Gemini is a collection of large language models that power AI chatbots and other features. Gemini can summarize text और generate original text based on what users want, music, lyrics, news stories. वही जो सेम चीज मैंने अभी आपको बताई वो ये सब कर सकते हैं चुटकियों में। तो आप देख ही सकते हो कितना ज्यादा बढ़िया, और मैं इसे सुन भी सकता हूँ।
Google Gemini is a collection of large language models. L.
और हिंदी में सुन के देखता हूँ अब मैं। देखो हिंदी में टेक्स्ट आ गया, अब सुनो,
Google Gemini बड़े भाषा मॉडल एलएलएम का एक संग्रह है जो AI चैटबॉट और अन्य सुविधाओं को शक्ति प्रदान करता है। उपयोगकर्ता जो पढ़ना।
मतलब है ना बढ़िया। वैसे हाँ देखा जाए तो इन्हें इलेवन लैब्स जैसे कुछ टूल से मतलब हेल्प ले लेनी चाहिए, वैसे कुछ थोड़े से रियलिस्टिक वॉइसेस बना देने चाहिए अब अपने AI के। बट हाँ भाई ये सर्च जनरेटिव एक्सपीरियंस काफ़ी सही चीज़ है। तो यहाँ पे इसने लिंक्स भी दे दिया कि इन इन लिंक से इसने जो है समराइज करके ये टेक्स्ट जनरेट किया है, एंड इसने पॉइंट वाइज सब कुछ बता दिया कि ऐसे है। तो ऐसे ना हमारा टाइम बहुत बचा करेगा, हमें एक एक लिंक खोल के पढ़ने की जरूरत नहीं है। गूगल जो है सब कुछ समराइज करके दे रहा है कि जो आपकी क्वेरी है उसका आंसर ये है। फिर हमारी नेक्स्ट न्यूज आ रही है Character.ai नाम के एक टूल से, जो कि आपका AI करेक्टर बना सकता है। एंड इसके जो मोबाइल ऐप है बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रही है एंड इवन ओपन AI के chatgpt को टक्कर भी दे रही है in the US. So basically यहाँ पे एक डेटा शेयर किया गया है कि कैसे chatgpt के सिक्स मिलियन जो है मंथली यूजर्स हैं और इस ऐप के four point two million monthly users पहुंच भी गए हैं, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर है एंड काफी बड़ी अचीवमेंट भी है कि chatgpt के इतना क्लोज कैसे आ गया, जबकि अभी सिर्फ मई 2023 में ही लॉन्च हुआ था और उसके फर्स्ट वीक में ही 1.7 मिलियन जो है इंस्टॉल्स हो भी गए थे। और अगर इसके डेटा के हिसाब से देखा जाए तो यूजुअली जो ऐप्स के साथ होता है कि उसे कितना बार अनइंस्टॉल किया जाता है, उस हिसाब से देखें तो ये ऐप काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है। बस हाँ अगर हम वेब में देखें, अगर हम उसकी वेबसाइट पर जाके देखें तो भाई chatgpt बहुत ज्यादा सर्च हो रहा है ऑब्वियसली, एंड Character.ai उसके कंपैरिजन में काफी कम है, क्योंकि ऑब्वियसली chatgpt का एक काफी बड़ा यूज केस है एंड Character.ai का यूज केस थोड़ा सा कम है। और उसमें यह भी देखा गया कि जो Character.ai का डेमोग्राफिक है वो काफी यंग है, वो अट्ठारह से चौबीस साल के एज ब्रैकेट में काफी अच्छे से फिट होता है, जबकि chatgpt को जो है वो थोड़े से ज्यादा एज वाले लोग भी यूज कर रहे हैं, क्योंकि देखा जाए तो Character.ai टूल जो है वो टीनेजर्स को एंड थोड़ा जेंजीज को ज्यादा लुभाता है। बाकी इस ग्राफ में आप देख सकते हो कि कितने सर्चेज रहे हैं। सो Character.ai जो है उसमें एकदम से पीक आया था, काफी ऊपर चला गया था। फिर बार्ड डॉट गूगल जो है वो ठीक ठाक चल रहा है और chatgpt जो है वो थोड़ा सा डिक्लाइन करने लगा था। बट अब लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग chatgpt की वेबसाइट पे जो ट्रैफिक है वो वापस बढ़ने लगा है, क्योंकि स्कूल खुल गए हैं, तो इसलिए बच्चे जो है वो अपने असाइनमेंट्स वगैरह करने के लिए chatgpt का यूज कर रहे हैं एंड इसलिए उसका डेटा वापस से बढ़ रहा है। सो लिंक्डइन ने एक नई रिसर्च पब्लिश करी है जो बताती है कि इंडियन प्रोफेशनल्स आखिर AI के बारे में क्या सोचते हैं। सो इसमें लिखा है कि एवरी एट इन टेन प्रोफेशनल्स या फिर 81% जो रिस्पोंडेंट्स थे वो मानते हैं कि उनकी जॉब में बहुत बड़ा चेंज आने वाला है AI के वजह से। एंड उसके अलावा जो 60% जो है वो थोड़े से डरे हुए भी हैं, वो ओवरवेल्म्ड फील कर रहे हैं कि भाई क्या होगा, और 39% तो वरीड है कि भाई वो AI डेवलपमेंट से कीप अप नहीं कर पाएंगे और नहीं समझ पाएंगे AI को। बाकी सेवन इन टेन या फिर 71% लोग जो है वो मानते हैं कि उन्हें AI के बारे में सीखना चाहिए जल्द से जल्द। और इवन 68% का तो ये भी कहना है कि वो जनरेटिव AI को अपनी जॉब में यूज भी कर रहे हैं। तो ये चीज आप भी मेरे को एक बार बताओ कि अगर आप जॉब करते हो या फिर कोई भी काम करते हो, पढ़ाई करते हो, तो आप जनरेटिव AI को या फिर AI टूल्स को कैसे यूज कर रहे हो अपने काम में, मैं जानना चाहता हूँ। जैसे कि मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ तो मैं थंबनेल्स बनाने में midjourney का यूज कर रहा हूँ, मैं और chatgpt पे लगा ही रहता हूँ कुछ ना कुछ पूछने के लिए, कुछ ना कुछ आइडियाज ब्रेनस्टॉर्म करने के लिए। एंड और भी कुछ टूल जैसे कि फोटोशॉप का जो AI है वो भी मैं यूज कर रहा हूँ। तो ऐसे ही मैं काफी सारे टूल्स यूज कर रहा हूँ एंड आप भी बता सकते हो कि आप कौन से टूल्स यूज कर रहे हो। इलेवन लैब्स का भी मेरे को थोड़ा सा एक्सपीरियंस हुआ है, उसको मैं अभी और सीख रहा हूँ। बाकी इसमें देखो 98% का मानना है कि AI जो है वो उनके करियर को पॉजिटिवली ट्रांसफॉर्म कर देगा, which is a good thing. मतलब कि एक अच्छी पॉजिटिविटी है AI को लेके एंड लोग उसको सीखना भी चाह रहे हैं। और फिर ये भी मानना है कि सॉफ्ट स्किल्स को अगर AI के स्किल्स के साथ पेयर कर दिया जाए ना तो ये बहुत ज्यादा किलर कॉम्बिनेशन होने वाला है फ्यूचर के लिए, जो कि मैंने आपको बताया भी था जब मैंने AI स्किल्स के ऊपर एक वीडियो बनाई थी। फिर अपनी नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। तो आपको पता है कि भाई एप्पल का इवेंट हो गया, आईफोन 15, आईफोन 15 प्रो अनाउंस हो गए, एप्पल की नई वॉच जो है वो अनाउंस हो गई। कौन कौन खरीद रहे हैं मेरे को बताओ नीचे कमेंट्स में। खैर इसमें इस न्यूज के अकॉर्डिंग ये कहना है कि एप्पल जो है वो जनरेटिव AI की जगह इंट्यूटिव AI पे ज्यादा फोकस करने वाला है। अभी इंट्यूटिव AI क्या होता है? तो बेसिकली इंट्यूटिव AI वो है कि भाई AI जो है वो यूज हो रहा है बट आपको पता नहीं लग रहा कहाँ पे यूज हो रहा है। जैसे उसने एक फीचर दिखाया था कि अगर आप फोटो से एक बार क्लिक कर लो तो उसके बाद ही आप टैप करके किसी सब्जेक्ट को फोकस में ला सकते हो और बाकी बैकग्राउंड ब्लर कर सकते हो सिर्फ एक टैप की मदद से। तो कैसे हो रहा है? मशीन लर्निंग एंड AI की वजह से ही हो रहा है। एंड ऐसे काफी सारे फीचर्स है, जैसे कि अगर आप बात कर रहे हो तो आपकी जो बैकग्राउंड नॉइज है वो रिमूव कर दी जाएगी एंड ऐसे जो फीचर्स है AI की वजह से ही हो रहे हैं। तो जो एप्पल जो है वो इस जनरेटिव AI के टर्म पे हाइप अप नहीं करना चाह रहा, वो इसके बारे में ज्यादा बात नहीं कर रहा, लेकिन वो अपने प्रोडक्ट्स में जैसे कि आईओएस का 17 हो गया और उसके अलावा जो उसके नए आईफोन्स हैं उसमें वो धीरे धीरे AI के काफी सारे फीचर्स को इंट्रोड्यूस करे जा रहा है, जो कि लोग यूज कर रहे होंगे और उन्हें पता भी नहीं लगेगा ये एक्चुअली में AI ही है, एक तरीके से जनरेटिव AI ही है, जो कि वो और दूसरी कंपनीज जो है वो ऐसे मार्केटिंग करके बेचती है कि भाई generative AI generative AI, but Apple जो है वो उसे चुपचाप यूज कर रहा है। जैसे कि इसमें लिखा भी है कि जो एयरपॉड्स है उसमें एक नया फीचर आया है जो कि म्यूजिक या फिर कॉल्स को बैकग्राउंड वॉइसेस के साथ लाइक इन्फ्यूज कर देता है, तो वो भी AI की वजह से पॉसिबल है। एंड जो वॉच सीरीज 9 में जो हो रहा था ना कि भाई डबल टैप करके वो समझ आ रही थी वॉच की क्या करना है, तो वो भी मशीन लर्निंग की वजह से ही हो रहा था। तो AI हर जगह यूज हो रहा है, मशीन लर्निंग हर जगह यूज हो रहा है, बस एप्पल उसका नाम ज्यादा नहीं ले रहा है। देन इंस्टाग्राम के एक नए अपडेट में दिखा है कि शायद वो AI panoramas लाने वाला है। panoramas आपको पता ही है क्या होते हैं, काफी वाइड एंगल जो है वो इमेजेस होती हैं किसी भी पर्टिकुलर सीनरी की या फिर किसी पर्टिकुलर जगह की। एंड इस नए अपडेट में बेसिकली ये चीज दिखी है जो इस आईओएस अपडेट में, और ऐसा लग रहा है कि वो AI panoramas को लाने वाला है, जो शायद हम इंस्टाग्राम की फोटोज में यूज कर पाएंगे या फिर जो भी हम कंटेंट डालते हैं उसमें यूज कर पाएंगे। तो देखते हैं कि भाई इंस्टाग्राम जो वो क्या क्या फीचर्स ला रहा है। बातें तो काफी ज्यादा सुनने को आ रही है, जैसे बीच में आया था कि इंस्टाग्राम जो वो AI कंटेंट को लेबल करने वाला है। फिर मैंने अभी अभी आपको बताया एक चैटबॉट के बारे में जो थर्टी पर्सनैलिटीज में बात करेगा आपसे, तो ऐसे ही फिर ये AI panoramas भी आ गया। तो यार फीचर्स तो काफी सारे वर्क में है, बट कब तक आता है ये देखने वाली बात है। फिर भाई coca cola ने AI की हेल्प से एक नया फ्लेवर बना दिए coca cola ड्रिंक का। सो बेसिकली यार coca cola ना ऐसे मार्केटिंग में और इन सब चीज़ों में जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आती है इसमें सबसे आगे रहता है। उसने लास्ट ईयर ऑगमेंटेड रियलिटी में भी कुछ किया था एंड इस बार उसने AI की हेल्प से और ह्यूमंस की हेल्प से ऑब्वियसली एक नया फ्लेवर बना दिया है जिसका नाम इसने दिया है वाई थ्री थाउजेंड। एंड एक limited edition zero sugar drink होने वाली है coca cola की। यहाँ पे लिखा भी है co created with AI, zero calorie cola फ्यूचर फ्लेवर्ड। जी हाँ, तो उसने एक लिमिटेड एडिशन ड्रिंक बनाई है जो कि यूएस, यूरोप, अफ्रीका और कनाडा ऐसे कुछ लिमिटेड कंट्रीज में ही मिलेगी। बट हाँ, वो ऐसे करता रहता है चीज़ें, नए नए ट्राई करे जा रहा है। और वो कह रहा है कि भाई Coca-Cola को जो है वो थ्री थाउजेंड ईयर में भी रिलेवेंट रखना है, यानी कि अभी टू थाउजेंड शताब्दी चल रही है ना, थ्री थाउजेंड में भी उसे रिलेवेंट रखना है और इसीलिए इसको Coca Cola Y three thousand नाम दिया गया है। तो सही है यार। बाकी IIT Bombay की तरफ से काफी अच्छी न्यूज आ रही है कि अब जितने भी लोग जो है अंडर ग्रेजुएट में पढ़ाई करेंगे उनके लिए कंपलसरी हो जाएगा artificial intelligence and data science पढ़ना। जी हाँ, मैंडेटरी कोर्स होने वाला है बीटेक में भी और बैचलर ऑफ साइंस में भी। तो आपको पता ही है, अगर आपने इंजीनियरिंग करी है तो शुरू के जो फर्स्ट ईयर होता है और इवन जो सेकंड ईयर भी होता है, कुछ कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो हर एक ब्रांच वाले को पढ़ने होते हैं। फिर चाहे मैकेनिकल के हो, आप कंप्यूटर साइंस के हो, आप सिविल के हो, बायोटेक के हो, आपको सभी वो सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। जैसे उसमें मैथ्स आता है, फिजिक्स आता है, हम सभी ने पढ़े वो। और अब उनमें से एक आया करेगा ए I D S, जो कि होने वाला है artificial intelligence and data science. IIT Bombay के प्रोफेसर्स का कहना है कि पहले उन्हें लगा था जो AI है और जो मशीन लर्निंग है वो सिर्फ computer science and electrical engineering वालों को ही सूट करेगा, उनके काम आएगा। बट आज की डेट में हम देख रहे हैं कि भाई कोई भी फील्ड हो, हर फील्ड में AI काम आ रहा है और इसलिए वो इसको सिखाना चाहते हैं सभी को कि बेसिक तो आप सीख लो, अगर आपको एडवांस सीखना है तो आप ऑप्शनल कोर्सेज को ऑप्ट कर सकते हो। तो यार ये काफ़ी सही चीज़ है, काफ़ी अच्छा मूव है एंड शायद बाकी सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस को भी करना चाहिए। I hope D T U भी कर ले। सो Stability AI ने अपना नया म्यूजिक जनरेटर लॉन्च कर दिया है जिसका नाम उसने रखा है स्टेबल ऑडियो। आपको पता ही है ये काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में आ रही है कंपनी। इसका stable diffusion मॉडल काफ़ी ज़्यादा फेमस है जो कि इमेजेस को जनरेट कर सकता है। एंड अब इन्होंने लॉन्च कर दिया स्टेबल ऑडियो, जो बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा बेटर म्यूजिक जनरेट करके देगा क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है। आप काफ़ी लंबे और डिटेल्ड प्रॉम्प्ट्स को जो इंजीनियर करके इसमें डाल सकते हो एंड इवन आप लेंथ भी डिसाइड कर सकते हो कि आपको सॉन्ग कितना लंबा चाहिए और ये उस हिसाब से आपको बना के दे देगा। सो बेसिकली ये एक ट्रैक है जिसको एक बार आप सुन के देखो, बहुत बढ़िया है ना, मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और इसके लिए इन्होंने प्रॉम्प्ट यूज़ किया है ambient, techno, meditation, Scandinavian forest और eight zero eight drum machine, eight o eight के क्लैप, शेकर, सिंथेसाइजर, मतलब बहुत कुछ बहुत डिटेल में ये गए हैं इस प्रॉम्प्ट को बनाने के लिए एंड उससे ये जनरेट हुआ है। फिर इन्होंने एक और प्रॉम्प्ट शेयर किया जो कि है trance, Ibiza beach, sun, four A M, progressive synthesizer, nine o nine और इससे ये जनरेट हुआ है। सही है ना, बहुत सही लग रहा है। इसके अलावा इन्होंने एक और प्रॉम्प्ट ट्राई किया जो कि है disco, driving, drum machine, synthesizer और इसको चला के देखते हैं। और अब इन्होंने सेम प्रॉम्प्ट को गूगल के म्यूजिक एलएम में डाला, तो उसमें चला के देखते हैं अब।
तो भाई क्वालिटी में डिफरेंस देख रहे हो, साफ साफ दिख रहा है कितना ज़्यादा डिफरेंस है। गूगल का जो म्यूजिक है वो बहुत ज़्यादा रिपीटेटिव लग रहा है एंड काफ़ी ज़्यादा लो क्वालिटी का लग रहा है, लेकिन ये काफ़ी हाई क्वालिटी की ऑडियो जनरेट करके दे रहा है, क्योंकि इन्होंने कहा है कि ये हाई क्वालिटी 44.1 किलो हर्ट्ज का म्यूजिक जो है वो जनरेट करके देंगे, वो भी कमर्शियल यूज़ के लिए। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है एंड ये बेसिकली उनका तरीका भी है थोड़े से ज़्यादा पैसे कमाने का, क्योंकि भाई उन पर प्रेशर है, फंडिंग वगैरह उठाई है तो उन्हें रेवेन्यू जनरेट करके देना है इन्वेस्टर्स को खुश करने के लिए, एंड इसलिए भी ये स्टेबल ऑडियो लॉन्च किया गया है। बट ये काफ़ी ज़्यादा बेटर टूल लग रहा है एग्जिस्टिंग टूल से, जिसमें आते हैं मेटा का ऑडियो जेन या म्यूजिक जेन, फिर आता है ओपन AI का ज्यूक बॉक्स एंड गूगल का म्यूजिक एलएम। तो यार इसको ट्राई करके देखना पड़ेगा, अगर आप कहोगे तो इसके ऊपर एक ट्यूटोरियल बनाऊंगा। वैसे इसके लिए म्यूजिक की नॉलेज चाहिए जो मैं कोशिश करूंगा थोड़ी सी एक्वायर करने की, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिक प्रॉम्प्ट्स हैं। ये सब वर्ड्स, ये सब जो टर्म्स हैं, इन सबको आपको समझना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छा म्यूजिक जनरेट कर पाओगे इससे। फिर एक और अच्छी न्यूज़ आ रही है कि एडोबी के जो Firefly AI जनरेटिव मॉडल्स हैं वो अब कमर्शियली अवेलेबल हैं सबके लिए। अभी तक क्या होता था कि जो फोटोशॉप में AI के फीचर्स थे वो बीटा में मिलते थे, बट अब वो सबके लिए कमर्शियली अवेलेबल हैं। अब जो मेन फोटोशॉप है उसमें फीचर्स आ जाएंगे, जिसका मतलब ये है कि वो क्रैक भी होने शुरू हो जाएंगे। मैंने भी कुछ टाइम पहले ही फोटोशॉप खरीदा था ताकि मैं उसके जनरेटिव AI फीचर्स का यूज़ कर सकूँ, एंड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है यार वो, मेरा काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो रहा है उनसे। बाकी अब वो कमर्शियली सबके लिए अवेलेबल हो जाएंगे और इनकी जो Firefly ऐप है वो भी एक वेब ऐप की तरह सबके लिए अवेलेबल होगी एंड वो पेड होने वाली है। जी हाँ, इसके लिए इन्होंने एक नई टर्म इंट्रोड्यूस करी है जो कि है जनरेटिव क्रेडिट्स, एंड ये आपके पास होने चाहिए तभी आप Firefly की जो वेब ऐप है उसे यूज कर पाओगे। सो बेसिकली अगर आपके पास एडोबी की सब्सक्रिप्शन है, लाइक क्रिएटिव क्लाउड है, तो आपको थाउजेंड क्रेडिट्स ऑलरेडी मिल जाएंगे। अगर ये वाली सब्सक्रिप्शन है तो फाइव हंड्रेड मिल जाएंगे। अगर Firefly का प्रीमियम है तो आपको हंड्रेड क्रेडिट्स मिल जाएंगे। और अगर आप एक बिल्कुल फ्री यूजर हो और आपके पास बस एक एडोबी का फ्री अकाउंट है तो आपको ट्वेंटी फाइव क्रेडिट्स मिल जाएंगे जिनसे आप इमेजेस जनरेट कर सकते हो। अब इसमें होता क्या है, जब भी आप इमेज जनरेट करते टाइम उसके जनरेट के बटन पे क्लिक करोगे आपका एक क्रेडिट यूज हो जाएगा। तो ऐसे में अगर आपने एक दिन के अंदर पच्चीस बार यूज कर लिया तो भाई एक दिन में आप वो उड़ा दोगे। उसके बाद ऐसा नहीं कि आप यूज नहीं कर पाओगे, बट जो जनरेशन की स्पीड है वो बहुत ज्यादा स्लो हो जाएगी। एंड ये एडोबी का कहना है कि यार ये उनके लिए जरूरी है ताकि वो रेवेन्यू जनरेट कर पाए, क्योंकि भाई ये तो बात तो सही है कि जो AI जनरेटेड इमेजेस हैं उनको जनरेट करने के लिए बैकग्राउंड में बहुत सारे हैवी जीपीयूज एंड प्रोसेसर्स का यूज हो रहा है। और एडोबी के साथ एक और अच्छी चीज ये है ना कि इन्होंने जो ट्रेन किया है अपने AI मॉडल को, वो उन्होंने अपनी खुद की स्टॉक लाइब्रेरी पे ही ट्रेन किया है। तो ऐसे में इन पे कॉपीराइट का भी कोई पंगा नहीं आने वाला। इन्होंने ट्रेनिंग के लिए यूज किया है पब्लिक इमेजेस जो कि पब्लिकली अवेलेबल है ओपन सोर्स में, और यूज करिए अपनी खुद की एडोबी की स्टॉक लाइब्रेरी जो एक तरीके से इनकी ही इमेजेस हैं। और उसमें भी ये क्या करने वाले हैं कि जो एडोबी की स्टॉक लाइब्रेरी में जो यूजर्स है जिन्होंने वो इमेजेस डाली हैं उनको वो बोनस देने वाले हैं, क्योंकि उनकी इमेजेस ही यूज की गई हैं इसको ट्रेन करने के लिए। इन्होंने अनाउंस किया कि साल में एक बार इन सभी आर्टिस्ट को जो है बोनस दिया जाएगा। अब बोनस कितना होने वाला है और जो पूरा बोनस का पूल है वो कितना होगा, किस बेसिस पे दिया जाएगा, इसको लेकर अभी क्लैरिटी कम है। बस हाँ, ये कहा जा रहा है कि एडोबी स्टॉक पे जिस क्रिएशन की सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी थी उसको ज्यादा बोनस दे दिया जाएगा। एंड इसमें आती हैं फोटोज, वेक्टर्स, इलस्ट्रेशंस जो कि भाई बहुत सारे यूजर्स ने, आर्टिस्ट ने बना बना के एडोबी स्टॉक पे डाली थी। यूजर्स उन्हें बाय कर सकते थे या फिर एडोबी स्टॉक की सब्सक्रिप्शन खरीद के उनको यूज कर सकते थे। एंड एडोबी ने जो है उन्हीं पे अपने जनरेटिव AI को ट्रेन किया है Firefly मॉडल को, और उसके बाद वो फोटोशॉप में अवेलेबल कराया। तो इससे क्या है ना कि यार फोटोशॉप को जो है काफी सारी बड़ी कंपनीज, काफी बड़े एंटरप्राइजेस यूज करते हैं, और अगर वो अपनी इमेजेस को AI से जनरेट कर रहे हैं तो उनको टेंशन नहीं होनी चाहिए कॉपीराइट की।
की। एंड इसलिए करना जरूरी था। एडोबी की तरफ से काफी ज्यादा स्मार्ट मूव है भाई, बड़ी कंपनी है, उन्हें पता है कि कैसे इस चीज को लीगली करना है और कैसे सॉर्ट आउट करना है। अब वो आर्टिस्ट को बोनस भी देना शुरू कर देंगे ताकि आर्टिस्ट भी खुश, ये भी खुश, ये भी पैसा कमा रहे हैं और जनरेटिव AI में भी इनका नाम हो रहा है अच्छा खासा। तो भाई काफी सही चीज है। बल्कि अभी जो midjourney है वो थोड़े से ग्रे एरिया में है, क्योंकि midjourney के साथ प्रॉब्लम ये है कि यार जिस डेटा पे उसने ट्रेन किया है वो डेटा किसका है भाई, वो midjourney का नहीं है, तो उसमें प्रॉब्लम्स आएगी, देखते हैं कि उसका क्या सोल्यूशन निकलता है आगे। फिर अगली न्यूज आ रही है हमारी अमेजॉन की तरफ से एंड उसने जनरेटिव AI टूल्स का जो एक डेब्यू किया है जो कि प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन लिख सकता है सेलर्स के लिए। तो यार अमेजॉन पे जितने भी सेलर्स होते हैं अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करते हैं, अब ये टूल उनके लिए है, उनका काम काफी ज्यादा आसान करने वाला है क्योंकि आपने बस प्रोडक्ट की डिटेल्स डाली एंड ये पूरी की पूरी लिस्टिंग खुद जनरेट करके दे देगा, जिसमें आता है डिस्क्रिप्शन, जिसमें आता है टाइटल्स एंड साथ में लिस्टिंग डिटेल्स। ये काफी ज्यादा स्मार्ट AI टूल होने वाला है। जैसे सपोज अगर प्रोडक्ट की डिटेल में डायमीटर वर्ड का यूज हुआ है तो वो समझ जाएगा कि ये कोई गोल चीज है, ये हो सकता है राउंड टेबल हो या फिर कोई कॉलर हो किसी शर्ट का, तो इससे समझ जाएगा कि इसके लिए कैसी प्रोडक्ट लिस्टिंग जनरेट करनी है। लेकिन भाई ऑब्वियसली AI है, हेलुसिनेशंस हो सकते हैं, काफी सारी गलत चीजें भी जनरेट कर सकता है एंड ऐसे में जरूरी है कि जो सेलर्स हैं वो एक बार खुद उसको रिव्यू करें और चेक करें कि भाई सही है या नहीं। लेकिन इसके साथ एक प्रॉब्लम ये भी है कि अमेजॉन जो है वो अपने कुछ पुरानी लिस्टिंग्स को भी AI से जनरेट कर सकता है एंड ऐसे में भले ही सेलर्स का काम तो आसान हो जाएगा, बट अगर उसमें कोई गलती हो गई तो उसका भुगतान किसको करना पड़ेगा, वो अमेजॉन को करना पड़ेगा या सेलर को करना पड़ेगा? क्योंकि वैसे तो अमेजॉन की काफी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज है कि भाई सेलर्स के लिए कि भाई क्या क्या लिखना है क्या क्या नहीं लिखना, और अगर उसका खुद का AI ही गलती करने लग गया फिर तो दिक्कत हो जाएगी। तो वो देखने वाली बात है अमेजॉन उसको कैसे सॉल्व करता है। बट ये तो है कि ये जो नया टूल है ये अमेजॉन के सेलर्स की काफी ज्यादा हेल्प करने वाला है एंड इवन हम यूजर्स की भी हेल्प करेगा क्योंकि हमें काफी ज्यादा डिटेल प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन मिलने लगेंगे। क्योंकि सीधी सी बात है ना, मैनुअली लिखो तो काफी ज्यादा काम लगता है, लोग नहीं लिखते कुछ कुछ सेलर्स, बट अब जो है हर एक प्रोडक्ट का काफी डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन आने लगेगा। बाकी कुछ टाइम पहले ये भी न्यूज आई थी कि अमेजॉन क्या करेगा, वो जितने भी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज हैं उनको पढ़ेगा और उससे AI की समरी जनरेट करके दे देगा ताकि हमारा काम आसान हो जाए, हमें सारे रिव्यूज ना पढ़ने पड़े और वो समरी पढ़ के हमें पता लग जाए प्रोडक्ट कैसा है। तो यार काफी सारी डेवलपमेंट्स होती रहती हैं AI की इस दुनिया में और मैं कोशिश करता रहता हूँ आपको अपडेट रखने की। बाकी ये वाला जो स्टाइल था ये थोड़ा सा मतलब कैजुअल कॉन्वर्सेशन वाला स्टाइल था, आपको कैसा लगा मेरे को एक बार नीचे बताना कमेंट्स में। और आप किस AI टूल पे ट्यूटोरियल देखना चाहते हो वो भी मेरे को बताओ कि आप मनी मेकिंग में इंटरेस्टेड हो, आप वैसे AI टूल्स के बारे में जानना चाहते हो, या फिर आप जो है कंटेंट क्रिएटर हो आपको वैसे AI टूल्स का ट्यूटोरियल देखना है, या फिर आप एक स्टूडेंट हो, आप कोडर हो, जो भी हो आप एक बार मेरे को नीचे कमेंट्स में बताओ ताकि मैं आपके लिए बेटर वीडियोस बना सकूं। बाकी यार वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, AI dude चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि मैं आपको सारे AI के अपडेट्स देता रहूं। एंड मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।